रामं रामानुजं सीतां भरतं भरतानुजं सुग्रीवं वायुसूनुञ्च प्रणमामि पुनः पुनः। मंगल अवसर तदेव लग्नं सुदिनं तदेव ताराबलं चंद्रबलं तदेव विद्याबलं देवबलं तदेव लक्ष्मीपतिते ग्रयुग स्मरामि। भगवान श्री सीताराम जी का संपूर्ण भारत ही नहीं अपितु सनातन आस्तिक जगत को जिस क्षण की बहुत काल से प्रतीक्षा थी, लगभग 500 वर्षों के पश्चात हम सब सनातनियों को यह आनंद उत्सव मनाने का मंगल अवसर श्री ठाकुर जी की कृपा से प्राप्त हो रहा है। 5 अगस्त को भगवान श्री रामभद्र का भव्य एवं दिव्य, क्योंकि भव्य तो संसार में कई इमारतें हो सकती हैं, लेकिन भगवान श्री ठाकुर जी जहाँ विराजेंगे वो तो दिव्य स्थल होगा। तो दिव्य भगवान श्री रामभद्र के मंदिर के निर्माण की वेला हम सबके निकट है। हम सभी भारतवासी गौरवान्वित हैं कि हम अपने इस जन्म में इन चर्म चक्षुओं से भगवान के उस महद उत्सव का दर्शन करेंगे, भगवान की जन्मभूमि का दर्शन करेंगे। श्री अवध और श्री Ayodhya वासी ये सब भगवान के नित्य परिकर ही हैं। हमारे यहाँ तो शास्त्रों में धामों के लिए और भगवान के रूप के लिए लिखा है, रामस्य नाम रूपंच लीला धाम परात्परम एतच्चतुष्टयम नित्यम सच्चिदानंद विग्रहम। भगवान के धाम में और भगवान में कोई भेद नहीं है। तो यह निश्चित बात है, श्री Ayodhya भगवान का एक वैकुंठ का ही एक स्वरूप है और श्री सीताराम जी वहाँ विराजेंगे, भगवान के बाल रूप की झांकी का दर्शन होगा। हम सभी भारतवासी गौरवान्वित हैं और इस क्षण को जो बहुप्रतीक्षित काल से हम लोगों के हृदय की लालसा थी, श्री ठाकुर जी की कृपा से पूरी हो रही है। तो आस्था परिवार के सभी दर्शकों को मैं भागवत चिंतन सेवा मिशन की ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं, बधाइयां प्रेषित करता हूं कि हम सबका भूरी भाग है। इन नेत्रों का फल है भगवान के उत्सवों का दर्शन, भगवान के प्रेमियों का दर्शन और भगवान के विग्रह का दर्शन, यही इन नेत्रों का फल है। श्रीमद् भागवत के दसम स्कंध में गोपियां कहती हैं, अक्षणवताम फलमिदम न परम विदामः। इन नेत्रों का फल तो हे श्री श्याम सुंदर आपका ही दर्शन है, तो इन नेत्रों का फल है। जब हम Ayodhya जाएंगे, मंदिर बन जाएगा तो भगवान का भी दर्शन होगा और भगवान के प्रेमियों का दर्शन होगा, धाम धामवासियों का दर्शन होगा, धाम का दर्शन होगा। तो यह एक अत्यंत आनंद का, हृदय के उत्कर्ष का समय है। हम लोग अपने अपने घरों में पाँच अगस्त को दीप मालिका करें। भगवान श्री सीताराम जी के विजय मंत्र श्री राम जय राम जय जय राम, इस मंत्र का जितना अधिक से अधिक हो सके उतना अधिक से अधिक हम लोग घर में कीर्तन करें। और हमारा बहुत विनम्रतापूर्वक निवेदन है, श्री सीताराम जी के इस भव्य उत्सव में राम की शरण जाए सुधिन न हेरिए, बीच में मुहूर्त को लेके भी कुछ चर्चा आई, तो हम यही निवेदन करेंगे कि वही समय वही काल श्रेष्ठ है जिस समय में भगवान का कोई भी कार्य इस शरीर से हमारे चित्त से हो रहा है। कोरोना वायरस के कारण भारतवर्ष के विभिन्न महापुरुष लोग वहाँ उपस्थित नहीं हो पा रहे हैं, जिनके हृदय की लालसा कई समय से थी। तो हम सबसे यही आप सबको बार बार राम राम प्रणाम करते हुए यही बात कहेंगे कि आप लोग अपने अपने घरों में दीप मालिका करें, श्री सीताराम जी के नाम का कीर्तन करें, उत्सव का आनंद लें। सभी आस्था परिवार के दर्शकों को जय सिया राम।